नमस्ते स्टूडेंट्स, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, हम आठवीं कक्षा के सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं और अभी हम आपके चौथे अध्याय जिसका नाम है उपनिवेशवाद और आदिवासी समाज, तो इसका हम अध्ययन कर रहे हैं। इसके पहले मैं आपको तीन वीडियो प्रस्तुत कर चुका हूं, जिसके माध्यम से मैंने आपको उपनिवेशवाद के बारे में, आदिवासी समाज के बारे में और उनकी आजीविका के बारे में और अंग्रेज़ों के आने के बाद जो औपनिवेशिक शक्तियों के आने के बाद जो उनके रहन सहन पे, उनकी आजीविका पे जो कुछ प्रभाव पड़ा, उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। तो अब आगे देखते हैं कि हम लोगों को इस चैप्टर में और क्या कुछ पढ़ना है। तो अब तक हम लोगों ने पेज नंबर 44 का अध्ययन कर लिया है। पेज नंबर 45 पे देखिए जो सामग्री है वो भी हम लोगों ने पढ़ा। आप अपना स्टूडेंट्स पाठ्यपुस्तक खोल लीजिए और आप चैप्टर नंबर 4 पे जाइए, वहाँ देखिए पेज नंबर 44 से लेके 56 तक ये चैप्टर आपको मिलेगा। तो अभी हम लोगों को पेज नंबर 48 पे जाना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उसके पहले का हम लोग अध्ययन चूँकि कर लिए हैं तो उसको पुनः रिपीट करने की कोई आवश्यकता तो है नहीं। तो हम लोग चलते हैं कि पेज नंबर 44 पे, 48 पे क्या कुछ है, ठीक है। तो 48 पे है स्टूडेंट्स, 19वीं सदी में आदिवासियों की सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति में परिवर्तन। स्टूडेंट्स, 19वीं सदी का मतलब होता है 1801 से लेके 1900 तक का 100 वर्ष का काल, वो जो एक सेंचुरी हुई है ना, इसको हम लोग नाइनटीन्थ सेंचुरी कहेंगे, है ना। तो इन 100 वर्षों में भारत में पहले आपको समझना होगा कि शासन किसका था। तो इन 100 वर्षों में भारत में अंग्रेजों का शासन था और लगभग भारत के सभी क्षेत्रों में अंग्रेजों का शासन जो है चल, चल रहा था। तो यदि हम अपने झारखंड क्षेत्र के बारे में जानना चाहें तो झारखंड में भी अंग्रेजों का प्रवेश हो चुका था और लगभग लगभग जो है आदिवासियों का जो जनजीवन है इससे प्रभावित होना शुरू हो गया था। सामाजिक ताना बाना भी बदल रहा था और आर्थिक स्थिति में भी परिवर्तन हो रहा था। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग इसको लाइन बाय लाइन ही पढ़ लेते हैं, है ना। चलिए, ब्रिटिश शासन के दौरान आदिवासी समूहों का जीवन बदल गया। इनमें सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक चेतना का विकास होने लगा। तो स्टूडेंट्स, यहाँ हमें ये भी समझना होगा कि क्या आदिवासी समुदाय जो है वो सुसुप्त समुदाय है?
आपको पता है आज भी आदिवासी समुदाय में शिक्षा का प्रतिशत कम है। स्टूडेंट, शिक्षा का प्रतिशत कम होना एक अलग चीज़ है, लेकिन जागरूकता का होना एक और चीज़ है। तो आदिवासियों ने कभी भी अधीनता स्वीकार नहीं की, है ना। अंग्रेजों ने शासन जरूर किया, है ना, लेकिन आदिवासियों ने उनकी अधीनता को स्वीकार नहीं किया। आदिवासी स्वच्छंद जीवन जीने वाले लोग हैं, प्रकृति के साथ जीने वाले लोग हैं। आपको मैं बार-बार ये चीज़ बता चुका हूँ कि आदिवासी जो है वो परतंत्र जीवन नहीं जी सकता, वो अपने तरीके से जीना चाहता है और अपने तरीके से वो जीता भी है। स्टूडेंट्स, कुछ यही कारण है कि आप जैसे देखेंगे कि 1831-32 में ही सिंहभूम में, जो झारखंड राज्य का एक जिला है सिंहभूम, तो वहाँ पे कोल विद्रोह हो चुका था, हुआ है ना। 1855 में स्टूडेंट्स संथाल विद्रोह हुआ। तो ये सब विद्रोह क्यों हुए? आदिवासियों का जीवन जब प्रभावित होने लगा औपनिवेशिक शक्तियों के कारण, तो स्वाभाविक है कि ये रिवोल्ट किए। हालांकि दूसरे कई समुदाय हैं स्टूडेंट्स जो कि अंग्रेजों का सामना डटकर नहीं किए, लेकिन आदिवासी समुदाय डटकर सामना किया है। तो चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या है। ब्रिटिश काल में भारत की जनजातियां एक अलग समुदाय में न, में न रहकर देश की मुख्य सामाजिक जीवन धारा का अंग बनने लगी थी। उन्हें वश में रखने के लिए कंपनी काल में एजेंसी व्यवस्था स्थापित की गई थी एवं उनके लिए संरक्षण प्रणाली का विकास किया गया था। इसको समझना होगा स्टूडेंट्स कि आज देखिए अंग्रेजों ने कुछ ऐसे कानून भी बनाए, है ना, उन अंग्रेजों ने कुछ कानून भी बनाए हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं छोटा नागपुर टीनेंसी एक्ट, है ना, या फिर संथाल परगना टीनेंसी एक्ट। तो कुछ कानून ऐसे बनाए आदिवासियों के लिए। अंग्रेज भी चाहते थे कि जो आदिवासी हैं वो जो हैं वो मुख्य धारा में आकर जिएं, है ना, मुख्य धारा में आकर जीवन यापन करें। तो स्टूडेंट्स आप सोचेंगे कि अंग्रेज ऐसा क्यों सोचते थे, तो क्या वे पूरी तरह से आदिवासियों की भलाई चाहते थे? तो स्टूडेंट्स भलाई हो अथवा ना भी हो, लेकिन एक बात मैं बता देता हूँ स्टूडेंट्स कि अंग्रेज चाहते थे कि आदिवासी एक जगह बस कर रहें और उनका जीवन यापन आम लोगों की तरह ही हो, ताकि भूमि पर से मिलने वाला जो लगान है उसको आसानी से वसूल किया जा सके। तो कई अर्थों में इसके पीछे भी औपनिवेशिक शक्तियों का कुछ ना कुछ उद्देश्य था और वो उद्देश्य उनके अपने हक में था, है ना। तो चलिए इसके आगे देखते हैं, उनके पारस्परिक झगड़ों को निपटाने एवं जनजातीय संस्थाओं को सुदृढ़ बनाने की दृष्टि से कुछ सामान्य नियम बनाए गए थे। स्टूडेंट्स एक बात जान लीजिए कि आदिवासियों का जो न्याय व्यवस्था है वो परंपरागत न्याय व्यवस्था थी।
आदिवासी जो है अपने क्षेत्रों में जो है मानकी मुंडा सिस्टम जो था या जो भी अपना जो उन लोगों ने सदियों से जो अपनी परंपरा विकसित की थी, उसी परंपरा के तहत जो है अपना न्याय व्यवस्था चलाते थे या शासन व्यवस्था वो लोग चलाते थे। लेकिन अंग्रेज़ों के आ जाने के बाद जो है उन लोगों को कोर्ट, कचहरी, मुकदमा, ये सा, ये सारा कुछ उनको झेलना पड़ा। तो ये सब चीज़ें वो लोग पसंद नहीं करते थे। कौन नहीं पसंद करते थे? आदिवासी, है ना। आगे देखते हैं। किंतु उनका अंतिम लक्ष्य था ब्रिटिश भारत की मुख्य सामाजिक धारा में आदिवासियों का विलयन। अतः एक सामाजिक अवधारणा के रूप में संरक्षण विफल रहा और पूरे भारत की जनजातियाँ बाह्य प्रभावों से नहीं बच पाई और शनैः शनैः ब्रिटिश भारत के सामाजिक संगठन में उनका विभिन्न स्तरों पर विलयन होता रहा। कहने का मतलब यह स्टूडेंट्स कि अंग्रेज चाहते थे कि आदिवासियों का विकास अलग तरीके से हो, वो भारतीय समाज में जो है वो घुल मिल कर न रहें, है ना। तो देखिए ये सारी बातें आपको समझनी होगी। ब्रिटिश काल में झारखंड के आदिवासियों की विशिष्ट संस्कृति, भौगोलिक अलगाव, पिछड़ापन और आदिम स्वरूप में स्पष्ट रूपांतरण हुआ। उनकी सीमा विस्तृत हुई और क्षेत्र सीमित हुए। इस रूपांतरण का राजनीतिक प्रभाव यह हुआ कि झारखंड के आदिवासी जाति के आधार पर अपना कोई पूर्ण विकसित राज अथवा स्वशासित क्षेत्र नहीं बना सके। तथापि इस अवधि में नगरीकरण की प्रक्रिया भी स्पष्ट दिखाई पड़ती है। स्टूडेंट्स एक बात जान लीजिए, जब हम लोग झारखंड के परिप्रेक्ष्य में बात करते हैं तो आप देखिएगा कि आज से सौ साल पहले बहुत सारे शहर नहीं थे। क्या यहाँ पर धनबाद था? नहीं था। क्या झरिया था? नहीं था। जमशेदपुर जैसा महानगर था? नहीं था, है ना। रांची था लेकिन बहुत छोटे आकार में था। उसी तरह से कुछ छोटे-छोटे शहर भी बसे जहाँ पे औद्योगिक यूनिट खुले, है ना। तो जैसे मान लीजिए कि सिंदरी में खाद का कारखाना खुला, झिकपानी में सीमेंट का कारखाना खुला, है ना। इसी तरह से बहुत सारे उद्योग और कुछ खनन क्षेत्रों में भी कार्य हुए हैं, है ना। तो इससे क्या हुआ कि झारखंड के विभिन्न क्षेत्रों में गैर आदिवासी लोग जो है वो लगातार आते चले गए। तो इससे क्या हुआ कि नगरीकरण हुआ, है ना, शहरीकरण हुआ। और स्टूडेंट्स मैं एक बात आपको बता दूँ कि शहरीकरण से आदिवासियों को लाभ नहीं हुआ स्टूडेंट्स, आदिवासियों की ज़मीन छीन गई स्टूडेंट्स। और इसके अलावे और भी कई तरीकों से झारखंड वासियों या आदिवासियों की ज़मीन छीन गई है। जैसे मान लीजिए बहुत सारे ऐसे डैम बने हैं, तो डैम बनने से भी आदिवासियों की भूमि छीनी गई। उसी तरह से जैसे मान लीजिए कि आदिवासी जो हैं वो कई तरह से अपने अपने क्षेत्रों में जो जहाँ पे उनका निवास था उन क्षेत्रों में तो उन क्षेत्रों में जब शहर बसाए गए या फैक्ट्रियाँ बसाई गई तो आदिवासियों को क्या हुआ, वहाँ से उन लोगों को दूसरे स्थानों पे जाना पड़ा। तो इस प्रकार से आदिवासियों की जो है खुशहाली भंग हुई, है ना, और एक प्रकार से जो वो शाश्वत जीवन शैली में जो जी रहे थे उससे वे मरहूम हुए, है ना। अब आगे देखते हैं क्या है। ईसाई धर्म प्रचारकों की गतिविधियों के कारण पारंपरिक जनजातीय लक्षणों का तीव्र विकास हुआ। मिशनरियों के शैक्षणिक क्रियाकलापों से भी आदिवासियों के सामाजिक रूपांतरण में सहायता मिली। यह भी सत्य है कि ईसाई मत के स्वीकार किए जाने का प्रभाव आदिवासियों के खान पान, वेशभूषा, प्रसाधनों एवं आभूषणों पर भी पड़ा। देखिए स्टूडेंट्स, इसको नकारात्मक और सकारात्मक दोनों भाव से हम लोग ले सकते हैं। कुछ लोगों ने तो ईसाई धर्म को स्वीकार किया और उनका खान पान, वेशभूषा, प्रसाधन, आभूषण ये सबको भी स्वीकार किया, और कुछ लोग जो हैं उसको स्वीकार जो नहीं किए वह अपने मूल धर्म में अपने तरीके से जी रहे हैं या हैं। तो स्टूडेंट्स, दोनों का अपना अपना गुण दोष है। इसके बारे में जो है कि आदिवासियों के अलग-अलग विचार हैं, लेकिन मूलतः हम लोग यही कहेंगे कि आदिवासी चाहे वो किसी भी रूप में हैं, वो आदिवासी हैं और जो है वो सहज सरल जीने वाले लोग हैं। अब इसके बाद देखिए आदिवासी मुखियाओं का क्या हुआ। कहने का मतलब है कि ब्रिटिशर्स के आने के पहले, वो औपनिवेशिक शक्तियों के आने के पहले जो आदिवासियों में जो मुखिया थे, जो मुख्य व्यक्ति हुआ करते थे, या समझिए कि जिसको एक छोटा-मोटा राजा का मतलब एक तरह से उनके पास अधिकार था, है ना, और उनका दायित्व भी था, ऐसा नहीं कि सिर्फ अधिकार था। तो उस संदर्भ में क्या कुछ हुआ, है ना, तो उसको हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। अंग्रेजों के आने से पहले बहुत सारे इलाकों में आदिवासियों के मुखियाओं का महत्वपूर्ण स्थान होता था। उनके आसपास औरों से ज़्यादा आर्थिक ताकत होती थी और वे अपने इलाके पर नियंत्रण रखते थे। कई जगह उनकी अपनी पुलिस होती थी और वे जमीन एवं वन प्रबंधन के स्थानीय नियम खुद बनाते थे। ब्रिटिश शासन के तहत आदिवासी मुखियाओं के कामकाज और अधिकार काफ़ी बदल गए थे। उन्हें कई कई गांवों पर जमीन का मालिकाना हक तो मिला, लेकिन उनकी शासकीय शक्तियां छिन गई और उन्हें ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा बनाए गए नियमों को मानने के लिए बाध्य कर दिया गया। उन्हें अंग्रेजों को नजराना देना पड़ता था और अंग्रेजों के प्रतिनिधि की हैसियत से अपने समूहों को अनुशासन में रखना होता था। पहले उनके पास जो ताकत थी अब वह नहीं रही। वे परंपरागत कामों को करने से लाचार हो गए। तो स्टूडेंट्स, अब इस बात को हम आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि जी जो आदिवासी मुखिया थे वो आदिवासी मुखिया नहीं रह गए और वे जो हैं एक प्रकार से अंग्रेजों के अधीन हो गए, है ना। तो इस बात को हम लोगों को समझना होगा कि जब ऐसे भी समझना होगा, जैसे मान लीजिए कि हम लोग लॉर्ड वेलेजली की जो सहायक संधि हम लोग पढ़ते हैं, तो सहायक संधि जब हुई तो अंग्रेज शासक जब सहायक संधि के तहत विभिन्न राज्यों को अपने साथ जोड़ लेते हैं तो उस समय भी तो यही होता है ना स्टूडेंट्स, है ना। जैसे सहायक संधि के तहत आपको पढ़ा चुका हूँ मैं कि हैदराबाद का निजाम, है ना, और उसी तरह से जो है मैसूर का शासक, पहले तो टीपू सुल्तान ने वहाँ पे रिवोल्ट किया था, लेकिन बाद में टीपू सुल्तान के मर जाने के बाद जो वहाँ शासक हुए उन लोगों ने क्या किया, अंग्रेजों की अधीनता ही तो स्वीकार की ना। तो यहाँ भी आदिवासी मुखियाओं को एक तरह से अंग्रेजों की जो है अधीनता स्वीकार करनी पड़ी और इस प्रकार से जो जो शाश्वत तरीके से जो आदिवासी जी रहे थे अपने क्षेत्रों में, उससे वे वंचित हो गए। तो ठीक है स्टूडेंट्स, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और प्रयास करता हूँ कि एक और वीडियो के माध्यम से मैं आपको इस पूरे जो चैप्टर नंबर 4 है इसको मैं आपको समझा पाऊँगा। तो ठीक है स्टूडेंट्स।